सोनी जीवी के पॉपलर शो संकत मोचन महावली हनुमान के आने वाले अपिसोड में व्यूवर्स देखेंगे यमराज की एंट्री हमने अब तक देखा कि किस तरह भगवान श्री राम जी के मामा श्री यानि युद कुछ गंधर्व हमला करते हैं इसलिए श्री राम जी अपने भाईयों और पुत्रों यानि भरत शत्रुगन और लव और कुष को इन गंधर्वों से युद के लिए भेश देते हैं भरत, शत्रुगन, लव, कुष, पुषकल और हनुमान जी सभी इस युद पर निकल पड़ते हैं लेकिन लक्षमन जी भगवान श्री राम की सुरक्षा हेतु रुक जाते हैं तभी श्री राम जी को ये अभास होता है कि उस वाहन में हनुमान जी तो है ही नहीं खुश देर बात हनुमान जी लहां आते है, कहानी की दूसरे तरब स्वयम यम्राजी भ्रह्मदेव का एक गुप्त संदेश श्री राम जी तक पहुँचाना चाहते हैं लेकिन जैसे ही वो श्रीराम जी के मिहल में पहुंचते हैं उन्हें वहाँ अनुमान जी दिख जाते हैं इसलिए उन्हें रिशी का रूम धारन करना पड़ता है इसके बाद हरुमान जी माता सीता के मूर्ती से आशरवात लेकर लक्षमन जी से वचन लेते हैं कि वो श्रीराम जी की बहुत ही अच्छी तरीके से सुरक्षा करेंगे और फिर वहाँ से चले जाते हैं मौके का फाइटा उठाकर यमराज जी प्रिशी के रूप में श्रीराम जी और लक्षमन जी से मिलते हैं वो श्रीराम जी से बताते हैं कि उन्हें एक बहुत ही बड़ा और गुप्त संदेश देना हैं जिसके लिए वो सिर्फ और सिर्फ श्रीराम जी से बाद करेंगे तो अब ऐसे में ये धर्म संकट पैदा हो चुकी है कहानी में आगे युद्ध भूमी पर सभी रगुवंशी गंधर्वों पर भारी पड़ रहे हैं लव और कुश मिलकर इन गंधर्वों को बाहर निकाल रहे हैं और भगत और शत्रुगंद जी इन्हें मार गिरा रहे हैं लेकर तभी हमिमान जी देखते हैं कि पुशकल जी गायब हो चुके हैं अब इस कहानी में और क्या होता है क्या यम्राज जी के शर्त की वच्छे से लक्षमन जी की ज़ान को खत्रा है क्या शरी राम जी लक्षमन जी को मृत्यू टंड देंगे आपको क्यों लगता है कमेंड करें और इस कहानी में और क्या होता है ये जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चाल्ब टीवी ट्राइम ट्राइम हिंदू